ओ जी गुड मॉर्निंग है जी, गुड मॉर्निंग है। Italy बाहर हो गई है Worldcup से नॉर्थ मैसेडोनिया के अगेंस्ट 90 प्लस टू में विनर खाकर Italy बाहर हो गई है। 2006 के बाद Italy ने Worldcup में कोई नॉकआउट ग्राउंड में एक भी गेम नहीं खेला है। 2018 का Worldcup उन्होंने नहीं खेला था और लगातार दूसरी बार Italy क्वालिफाई नहीं कर पाई है Worldcup के लिए। ये वही Italy की टीम है जिसने अभी एक साल पहले यूरो उठाया था, यूरो 2020, और अब 9 महीने के बाद भाई Italy are out of the Worldcup. कोई सोच भी नहीं सकता था कि North Macedonia can defeat Italy, but ये हो चुका है, ये हुआ है। और इस सबसे ज्यादा खुश कौन है? Ronaldo fans, Portugal fans, because बड़े भैया की राह अभी कल रात में उन्होंने Turkey को पार किया है। Ronaldo was not on the score sheet, obviously. Jota scored, you know, Nuno scored and obviously Otavio scored. सबसे पहला गोल जो निकल कर आया that was pretty lucky one to be very honest, क्योंकि जो बर्नार्डो का शॉट था वो पोस्ट पर लगा, फिर वो डिफ्लेक्ट होके इधर आया और ओटावियो ने उसको कन्वर्ट किया। But the second goal was too good, brilliant header from Jota, and third goal same as that. You know Turkey got Turkey penalty miss कर दी यार, 2-2 हो सकता था, बुरक यिलमाज ने पेनल्टी मिस कर दी और अगर उस वक्त 2-2 हो जाता तो गेम का पूरा रुख पलट जाता, पूरा चेहरा पलट जाता और हो सकता है Portugal भी बाहर हो जाती। Because अगर मैं अब दोनों टीम्स की लाइनअप की बात करूँ ना, तो Turkey ने अपनी बेस्ट 11 उतारी थी और Portugal के पास उनकी बेस्ट 11 नहीं थी। I was shocked to see Diogo Jota starting ahead of Ricardo Pereira. Ricardo Pereira तो बेंच पे भी नहीं थे। और यहाँ पर लेफ्ट फ्लैंक पर हमने राफेल गरेरो, मतलब वही वाला सीन हो गया ना कि जाओ कंसेलो नहीं था, you know Ruben Dias नहीं था आपके पास, रूबन नेवेज नहीं था, रेनाटो सैंचेज नहीं था, आपने ब्रूनो को नंबर 8 के रोल में खिलाया, आपने मोटिनो को नंबर 8 के रोल में खिलाया, आपने डनीलो परेरा को सेंटर बैक खिला दिया। वो भाई साहब कितना हग रहा था, वो कितना ज्यादा मिस पासेस कर रहा था, मेरी देख के फट रही थी। अप फ्रंट आपने you know Ronaldo jota को खिलाया, तो वो ठीक था, बाकी जिस भी फॉर्मेशन के साथ जाना चाह रहे थे आप गए और अल्टीमेटली आपने रिजल्ट निकाल लिया। बट वंस अगेन Portugal का जो स्क्वाड है उसको Fernando Santos अपनी टैक्टिक्स से जस्टिफाई नहीं करते। उसका ट्रू पोटेंशियल Fernando Santos कभी भी नहीं निकाल कर लेकर आ पाएँगे पिच के ऊपर, क्योंकि वो वैसे मैनेजर हैं ही नहीं। अगर Portugal क्वालिफाई कर भी जाती है नेक्स्ट राउंड के लिए तो Portugal एफए को ये चीज समझनी पड़ेगी कि भाई they have to make a change, they have to make a sudden change in the managerial setup, क्योंकि अगर आप Worldcup में जा रहे हो और आपके पास अपनी फुल स्ट्रेंथ स्क्वाड है और अगर ये ब्रांड ऑफ फुटबॉल जाकर Portugal खेलेगी Worldcup में तो Portugal के लिए राह मुश्किल हो जाएगी। देखो जिस तरह का स्क्वाड है Portugal का, I would say they are one of the favourites. ठीक है, वो अभी भी क्वालिफायर्स खेल रहे हैं, आई एग्री, बट स्क्वाड को देखते हुए Portugal will be one of the favourites to win the world cup. ये 2012 वाली Portugal नहीं है, ये 2016 वाली Portugal भी नहीं है जहाँ केवल Ronaldo, नानी, करिश्मा हुआ करते थे और pepe हुआ करते थे। नहीं, यहाँ पे हर एक प्लेयर एक, एक लीडर है। To be very honest, Moutinho a leader, Neves a leader, Bruno a leader, Ronaldo obviously the greatest you know player in Portugal's history, Pepe leader है, Ruben dias लीडर है। आप अगर कैंसेलो की बात करोगे, ही इज आल्सो अ लीडर। तो लीडर्स की कमी नहीं है इस Portugal के स्क्वाड में, कमी है तो एक अच्छे मैनेजर की। Italy के लिए सब ये कह रहे थे कि Italy are one of the favourites, you know, Portugal से भी ज्यादा चांसेस Italy को दिए जा रहे थे। और कल की लाइनअप Italy की कोई इतनी खराब नहीं थी, टू बी वेरी ऑनेस्ट। आप देखो, उनके पास veratti था, उनके पास बरेला था, उनके पास डिफेंस लाइन में डोनारुमा था, तो उनके लिए एमरसन भी उनका फुल बैक खेल रहा था, फ्लोरेंजी फुल बैक खेल रहा था, और फ्लोरेंजी खेलता है रोमा के लिए, वो फुल बैक खेल रहा था, ठीक है ना। पीएसजी के लिए भी उसने काफी गेम्स में फुल बैक की पोजीशन पे खेले हैं गेम्स, मिलान के लिए भी वो खेला है। तो ये कह देना कि फ्लोरेंजी को आउट ऑफ पोजीशन खिलाया गया या फिर you know उनके पास अवेलेबिलिटी नहीं थी उनके की प्लेयर्स की क्योंकि किएजा नहीं था, ऐसा वैसा, घंटा फर्क नहीं पड़ता भाई। नॉर्थ मैसेडोनिया के अगेंस्ट आप जीत सकते थे और आपको जीतना चाहिए था। Italy took 32 shots, 32 fucking shots बहनचोद, और मैसेडोनिया ने केवल 4 शॉट्स लिए, उसमें एक ऑन टारगेट है। Now look at the conversion rate. जो टीम जीतना चाहती थी, जो टीम जीतने के लिए खेल रही थी, वो अल्टीमेटली जीती। Italy are once again out of the world cup. ये दूसरी बार लगातार हो रहा है भाई। मतलब last time I if I am not wrong Sweden के अगेंस्ट उन्होंने अपना, अपना गेम नहीं जीत पाए थे वो, और इस वजह से वो क्वालिफाई नहीं कर पाए थे जब, अ, डिरोसी को सब्स्टिट्यूट करके लाया जा रहा था, और तब डिरोसी ने कहा था कि वी नीड गोल, इंसीनिया को भेजो। कल तो कोई भी नहीं था, कल तो इंसीनिया भी फील्ड पे था भाई। क्या कर लिया, क्या उखाड़ लिया to be very honest Italy ने। कॉन्ग्रेचुलेशंस टू नॉर्थ मैसेडोनिया। अब अगला game Portugal versus North Macedonia का है, देखते हैं क्या होता है। You know I hope कि Portugal अगले राउंड में क्वालिफाई करके चली जाए अब नॉकआउट राउंड मतलब worldcup फाइनल्स के लिए, बिकॉज बहुत जरूरी है स्क्वाड के लिए और बहुत जरूरी है ये सीजन Ronaldo और ब्रूनो के लिए, क्योंकि उनका क्लब लेवल पे कतई करियर, मतलब इस सीजन का जो वो था पूरा प्रारूप, वो बिल्कुल खराब हो चुका है। तो डेफि-, दे डेफिनेटली नीड कि भाई उनकी नेशनल टीम Worldcup में खेले। एंड भाई हर, हर एक प्लेयर का सपना होता है Worldcup में खेलने का, एंड ये Portugal का स्क्वाड जिस तरह का है वो डिजर्व करता है खेलने के लिए।
कल रात Wales वर्सेस Austria के मैच में Gareth Bale scored a brace. और यही होता है जब आप एक प्लेयर को उसे जो चीज करनी पसंद है उसको वो चीज करने देते हो तो वो आपको रिजल्ट निकाल कर देता है। Bale scored a peach of a goal, भाई क्या फ्री किक थी, टॉप बिन भाई, टॉप बिन, वो जो ड्रीम होती है ना कि एल में मारनी है, गैरेथ Bale ने लिटरली उस एल में यू नो फ्री किक अपनी स्कोर की है। Austria को बाहर किया है Worldcup से, Wales are into the next round. और ये देखो, यही चीज है कि आपने Bale के ऊपर ट्रस्ट नहीं दिखाया एल क्लासिको में, आपने उसको इतने सारे गेम्स में चांस नहीं दिया, और इतने गेम्स में ना खेलने के बावजूद भी बंदा दो महीने से ट्रेनिंग कर रहा था और उसने अपनी ट्रेनिंग का यू नो जो आउटपुट है वो अपना दिखाया फील्ड पे जाकर कर Austria के against, and he won the game for Wales. और ये पहली बार नहीं हुआ है जब गैरेथ Bale ने Wales को अकेले दम पे यू नो मैचेस जिताए हैं। He will go down as the greatest player in Wales history. अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि कार्लो एंचेलोटी को इतनी क्या खुन्नस है, जिदान को इतनी क्या खुन्नस थी Bale से। Bale के वर्क एथिक्स पे अगर मैं सवाल उठाऊं तो Bale ने कब बकचोदी की तर, मतलब बकचोद की तरह बिहेव करना शुरू किया, जब उसको मौके नहीं दिए जा रहे थे, और रीजन भी नहीं पता है। If a player is not Spanish, मतलब I mean he doesn't deserve to start for a club like Real Madrid in Spain, I don't think so. ठीक है वो स्पेनिश में बात नहीं कर पाता, बट ये वही गैरेथ Bale है जो Ronaldo बेंजेमा के साथ मिलकर इतनी अच्छी पार्टनरशिप बनाए हुए था। ऐसा नहीं है कि गैरेथ Bale स्पर्स में आकर खराब खेला, Gareth Bale scored a hat-trick for Spurs as well, he, he had a pretty decent season. तो मैं ये तो एक्सपेक्ट कर सकता हूँ ना कि गैरेथ Bale को एटलीस्ट सिग्निफिकेंट चांसेस दिए जाएंगे, बट नहीं दिए गए। एल क्लासिको में हमने देखा कि कार्लो एंचेलोटी ने ना हजार्ड को मौका दिया, ना उन्होंने गैरेथ Bale को मौका दिया, और उन्होंने मुंह की खाई, जो कि उनके टैक्टिक्स के चलते वो डिजर्व करते थे हारना। अब यहां पर Bale into the next round, Ronaldo into the next round, Italy are out of the Worldcup. ये तो एक कहानी सी लग रही है जो किसी ने सोते सोते लिख दी, बट ये कहानी Ronaldo फैंस के लिए पूरी हो गई है, क्योंकि Ronaldo के फैंस कल रात में जितने भी मैच देख रहे थे उनके लिए एक ही चीज जरूरी थी कि Portugal क्वालिफाई करे। Italy से फर्क नहीं पड़ रहा था हम सबको, बिकॉज देखो, if you want to be the best you have to beat the best. But I am glad that we don't have to play against Italy. Italy had a brilliant Euro 2022. उन्होंने इंग्लैंड को हराया था फाइनल्स में पेनल्टी शूटआउट में, एंड, uh, भाई आउटसाइड द बॉक्स शॉट था नॉर्थ मैसेडोनिया का, और उस पर उन्होंने इतना पीच ऑफ अ गोल मारा है भाई, मजा आ गया देख के। आई मीन अगर मैं स्क्वाड वैल्यू की बात करूं ना, तो Italy, अगर मैं नॉर्थ मैसेडोनिया का चार गुना भी कर दूं स्क्वाड, तो भी Italy के स्क्वाड वैल्यू के बराबर नहीं पहुंचेगा। That's the beauty of football.
आप हारते और जीतते फुटबॉल पिच पे हो, फुटबॉल पिच के बाहर केवल प्री अजम्पशंस होते हैं कि कौन जीतेगा, फेवरेट्स पिच के बाहर होते हैं, बट मैच में जो जैसा खेलेगा वो जीतना डिजर्व करता है। और कल ये नॉर्थ मैसेडोनिया ने प्रूव करके दिखा दिया। कुडोज टू नॉर्थ मैसेडोनिया। बस अब Portugal के अगेंस्ट <laughs> ऐसा कमाल मत कर देना भाई। We need to see Ronaldo and Messi both in the World Cup finals. तो देखते हैं क्या होता है। कमेंट्स में बताइए कि what was your first reaction भाई जब आपको पता चला कि नॉर्थ मैसेडोनिया ने Italy को बाहर कर दिया Worldcup से। Because I was shocked literally, मैं तो सो गया था भाई 60 मिनट्स के बाद। मैंने कहा कि कुछ हो ही नहीं रहा है। Portugal वाले गेम में Portugal लीड कर रही थी, यिलमाज ने स्कोर किया सिक्सटी फोर्थ मिनट पे। उसके बाद मैंने कहा चलो यार अब सो जाते हैं, ये जीत तो जाएंगे ही, ठीक है ना, इतना तो कर ही लेंगे कि ये जीत जाए। सुबह उठ के देख रहा हूं तो बुरक यिलमाज ने पेनल्टी मिस कर दी, Portugal ने 3-1 से स्कोर लाइन से अपना मैच जीत लिया, नॉर्थ मैसेडोनिया ने बाहर कर दिया, नॉर्थ मैसेडोनिया ने बाहर कर दिया Italy को। I was shocked. दिन बन गया भाई, दिन की शुरुआत इससे बेहतर नहीं हो सकती, टू बी वेरी ऑनेस्ट। और अगर अभी तक आपने वन MUFC को सब्सक्राइब नहीं किया है तो don't forget to subscribe to one MUFC भाई। मजा आ गया, आ हा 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 हा, मजा आ गया भाई, मजा आ गया, सीरियसली मजा आ गया।